नमस्कार दोस्तों, सौर ऊर्जा जागरूकता अभियान के आज के वीडियो में हम देखेंगे सिंगल फेस रूफटॉप जो Solar ऑन ग्रिड सिस्टम होते हैं उसकी जो कनेक्शन होते हैं, जो एसीडीबी, डीसीडीबी और इन्वर्टर को जो हम आपस में कनेक्ट करते हैं, Solar मॉड्यूल जो आते हैं हमारे डीसीडीबी तक, तो हमें कैसे कनेक्शन करना चाहिए। तो जैसे आप देख रहे हैं इसमें मॉड्यूल लगे हैं, मॉड्यूल से तीन वायर देखिए आप निकले हैं, दो, एक पॉजिटिव हो गया रेड कलर का, एक जो है ये आपका ब्लैक ये नेगेटिव है, और ये जो ग्रीन है ये आपका अर्थिंग है। अर्थिंग में आपके मॉड्यूल स्ट्रक्चर ये दोनों आपस में इंटरकनेक्ट रहते हैं। साथ ही यही वायर जो है आपका, जैसे यहाँ लिखा है earthing for DCDB and module, यही वायर ये अर्थिंग आपकी डीसीडीबी में भी जाती है। ये आपका पॉजिटिव गया, देखिए पॉजिटिव, यहाँ कुछ लोग डीसीडीबी में एमसीबी यूज करते हैं, कुछ फ्यूज यूज करते हैं, तो ये फ्यूज है, ये पॉजिटिव लग जाएगा फ्यूज में। ये जो नेगेटिव आया है ये आपका नॉर्मली लगा रहेगा। ये एसपीडी लगा है। एसपीडी क्या होता है, इसका क्या काम है, क्यों लगाना चाहिए, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। बट अभी आप देखिए डीसीडीबी में कनेक्शन, ये इनपुट है दोनों आपके पॉजिटिव नेगेटिव, ये आउटपुट है। आउटपुट हमारा इन्वर्टर के एमपीपीटी में जो यहाँ आपके MC4 connector लगे हैं ये उसमें कनेक्ट है, ये पॉजिटिव कनेक्ट है, ये आपका नेगेटिव कनेक्ट है। ये हमारा सिंगल फेस इन्वर्टर है। ये यहाँ से आउटपुट निकला है इसका, चूंकि सिंगल फेस इन्वर्टर है इसलिए फेस, न्यूट्रल और अर्थ सिर्फ तीन ही पॉइंट है इन्वर्टर में। तो ये आपका फेस है, ये फेस आपका देखिए एसीडीबी के इनपुट में गया है आपका, एमसीबी पे ये पॉजिटिव लग गया आपका फेस जिसे बोलते हैं, और ये नेगेटिव आया है न्यूट्रल, ये न्यूट्रल आपका ये इधर आ गया। ये दोनों आपके एसपीडी में गए हैं। यहाँ से ये आपका पॉजिटिव जो फेस है, ये फेस आपका कस्टमर का जो एलटी पैनल है या जो हमारे किटकैट फ्यूज होंगे नेट मीटर के जस्ट बाद, तो ये आपका वो हो गया। पोल से जो लाइन आती है कस्टमर के यहाँ उसके मीटर पे, देन मीटर के बाद जो फ्यूज लगाए जाते हैं या एमसीबी लगाए जाते हैं, वहां हम इन कनेक्शनों को जाके कनेक्ट कर देते हैं। ये आपका फेस है और ये आपका ये नेगेटिव है। एसपीडी से एक अर्थिंग रहती है जो आपकी इन्वर्टर में भी जाती है, तो ये आपको एक अर्थिंग इन्वर्टर और एसीडीबी के साथ लगानी है, एक अर्थिंग हमारे Solar मॉड्यूल और डीसीडीबी के साथ लगानी है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को सौर ऊर्जा जागरूकता अभियान से जुड़ने के लिए कहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए भी कहें, ताकि आपको Solar से टेक्निकल जितनी भी जुड़ी चीज़ें हैं या इंफॉर्मेशन है वो आपको प्रॉपर और जैसे ही मैं इसे अपलोड करूंगा तो आपको तुरंत मिल सके। और भी यदि कोई आपको इसमें डाउट है या कोई आपको आपके किसी सिस्टम में या प्रोजेक्ट में दिक्कत हो रही है तो आप मुझसे व्हाट्सएप पे कनेक्ट हो सकते हैं, मुझसे फेसबुक पे जुड़ सकते हैं, मेरी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं। तो चलिए आज के लिए सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।